सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं NEET PHYSICS के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं, PYQ जिनको कहते हैं आप, इस वर्ड से आप नोन होंगे, उसके क्वेश्चंस अपलोड कर रहे हैं। चैप्टर है electrostatics potential and capacitance. Funda clear होगा चैप्टर का तभी आप इसकी तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है। हम एक वीडियो में एक एक क्वेश्चन अपलोड कर रहे हैं जानबूझ करके, नहीं इसलिए नहीं कि नंबर ऑफ वीडियोज बढ़ जाएं, इसलिए कि आप थोड़ा थोड़ा तैयार करते रहें। देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए ये NEET 2018 का क्वेश्चन है। जब तक हम क्वेश्चन पढ़ते हैं तब तक आप उसकी पिक्चर को देखिए, आपके सामने वो फ्लैश हो रही होगी। लिखा है the electrostatic force between the metal plates of an isolated parallel plate capacitor C. एक पैरेलल प्लेट capacitor हो, दिया हुआ है, वो आप जानते हैं क्या होता है। <clears throat> उसमें दो प्लेटें होती हैं, एक को हम चार्ज देते हैं, दूसरे में इंडक्शन द्वारा अपने आप opposite equal and opposite charge create होता है। तो उसका capacitance सी है, हैविंग अ charge Q और area उसकी है, मतलब उसकी प्लेट को चार्ज क्यू दिया गया है, उसकी area A है। तो बताना है कि उस पर जो लगने वाला फोर्स है वो, कुछ ऑप्शंस हैं कि proportional to the square root of the distance between the plate होता है, linearly proportional to the distance between the plate होता है, independent of the distance between the plate होता है, या inversely proportional to the distance between the plate. मतलब जो फोर्स दोनों प्लेटों के बीच काम कर रहा है वो दोनों प्लेटों की डिस्टेंस पर किस प्रकार से डिपेंड करता है, जरा समझने की कोशिश करिए क्या है मतलब। एक्चुअली आप जानते हैं कि ये capacitor है, एक, एक प्लेट ये है, इसको आपने प्लस क्यू चार्ज दिया है, है ना, फंडा आपका क्लियर होना चाहिए। और ये प्लेट सामने रखी हुई है, ये अनचार्ज रहती है और इंडक्शन के द्वारा अपने आप इसके निगेटिव चार्ज इधर शिफ्ट हो जाते हैं, है ना, मतलब ये, ये पोलराइज हो जाती है और ये बाहर वाली को हम अर्थ से जोड़ देते हैं, ये फंडा आप जानते हैं। और अगर प्लेट का area A है और इसके बीच की डिस्टेंस डी है, तो एक्चुअली में ये जो प्लेट डी डिस्टेंस पर रखी है ना, ये, ये वाली जो पॉजिटिव प्लेट इसको खींचेगी अपनी तरफ, खींचेगी ना। तो इसका मतलब हम अगर इसको यहीं रखने, रख, रखने दे, देना चाहें कि भाई यहीं रह, रहिए आप, क्योंकि यहाँ तो अट्रैक्शन फोर्स लग, लग रहा है, तो आपको कुछ वर्क करना पड़ेगा। तो जिस फोर्स से खींच रही है ना, वही फोर्स आपको निकालना है। तो आप एक चीज़ जानते हैं, चूँकि स्मॉल डी के टर्म में हमको लाना है, हम जानते हैं चूँकि इसके अंदर एयर है, नहीं, अब, अब आप कहेंगे ये कहाँ लिखा हुआ है, हाँ ये लिखा तो नहीं हुआ है, लेकिन ये भी तो नहीं लिखा हुआ है, आइसोलेटेड वर्ड है और इसका मतलब कोई मीडियम वहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो यानी कि इसका जो सी होता है वो epsilon naught A upon D होता है।
अब आप कहेंगे आप किस फंडा से लगाएंगे ये बताइए। देखो work is equal to force into distance होता है, वहां से लगाएंगे। वर्क का मतलब ये हुआ कि इस प्लेट को यहाँ से यहाँ तक रखने में आपको वर्क करना पड़ा, वो वर्क इस, इस जो, जो इस capacitor है इसकी एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो गया। तो आप जानते हैं कि एनर्जी स्टोर्ड इन capacitor जो है ना, capacitor वही है वर्क के बराबर, है ना, यानी W बराबर एनर्जी स्टोर्ड का फॉर्मूला क्या होता है, बहुत सारे होते हैं। चलिए हाफ सी वी स्क्वायर हमने पढ़ा है, चूंकि वी का इंट्रोडक्शन है नहीं तो half Q square upon C हमने पढ़ा है, half Q square upon C हमने पढ़ा है। देखो हाफ सी वी स्क्वायर पढ़ा है हमने, हमने half Q square upon C पढ़ा है, हमने हाफ क्यू इंटू वी पढ़ा है। ठीक है, बहुत सारे फार्मूले हमने पढ़े हैं। क्योंकि चार्ज की बात की गई है यहाँ पर, कैपेसिटेंस की बात की गई हम यहाँ पर, इसलिए हमने वो वाला फार्मूला लिखा जिसमें चार्ज हो और कैपेसिटेंस हो, ये एनर्जी होती है। और आप जानते हैं इसी को फोर्स इंटू डिस्टेंस कहेंगे, तो half Q square upon C. तो चूंकि हमें कहा गया कि फोर्स की वैल्यू डिस्टेंस पर कैसे डिपेंड करती है, तो एफ बराबर हाफ क्यू स्क्वायर अपान जो सी की वैल्यू क्या है, एप्सिलॉन नॉट ए, और अपान डी ऊपर जाएगा, ये डी नीचे आएगा, डी डी कट गया, तो यानी कि फोर्स का फॉर्मूला आ गया Q square upon two epsilon naught A. क्या यहाँ पर दोनों प्लेटों की डिस्टेंस आई है? नहीं आई है। जब डिस्टेंस आई ही नहीं है तो फोर्स डिस्टेंस के स्क्वायर लीनियरली रेसिप्रोकल पे कैसे डिपेंड कर सकता है? तो इसका जो पार्ट है सी पार्ट सही है, independent of the distance between the plate, यानी ये डिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता। तो इस फंडे को याद भी रखिए, अच्छी बात है, याद रहे तो अच्छी बात है। हम ये नहीं कह रहे फार्मूला याद रखिए, फार्मूला याद रहे और अच्छी बात है, लेकिन अगर आप ये याद रखते हैं कि जो फोर्स लगता है capacitor की प्लेट के बीच में, क्योंकि फोर्स तो लगने वाला है, क्योंकि ये प्लेट जो निगेटिव है ये पॉजिटिव, इसको घसीटेगी अपनी तरफ, और आप कहते नहीं वहीं रखे रहो, तो यानी आपको वर्क भी करना पड़ेगा, तो एनर्जी भी इसमें है। तो एक तो एनर्जी का फॉर्मूला आपको क्लियर हो गए, तीन फार्मूले, और ये फोर्स का फॉर्मूला हो गया। और फोर्स किसी भी तरीके से इस पर डिपेंड नहीं करता है डी, स्मॉल डी पर, ठीक। तो इस C part is correct. Next in the next video, thank you.